तो दोस्तों ये mechanicalpropertiesofsolids chapter number six का नेक्स्ट वीडियो है। इस वीडियो में दोस्तों हम friction in solids के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों फ्रिक्शन क्या होता है, उसकी डेफिनेशन देखते हैं सबसे पहले। तो डेफिनेशन क्या है देखिए दोस्तों, the property which resist the relative motion between two objects is called as friction. Okay, मतलब फ्रिक्शन का मतलब क्या है कि दो ऑब्जेक्ट के बीच रिलेटिव मोशन को रेजिस्ट करने वाली जो प्रॉपर्टी है दोस्तों उसको फ्रिक्शन बोला जाता है। तो सपोज यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है दोस्तों जो दूसरे ऑब्जेक्ट पर यहाँ पे रखा गया हुआ है और आपने अगर यहाँ पे फोर्स लगाया, ठीक है, इस पॉइंट पर आपने फोर्स लगाया तो ये ऑब्जेक्ट इधर मूव करना चाहेगा, लेकिन ये नीचे वाला जो रेड कलर का ऑब्जेक्ट है ये इसको मूव करने नहीं देगा, ठीक है, उसको दोस्तों फ्रिक्शन बोलते हैं, ठीक है, ओके। तो आपने मान लेते हैं कि यहाँ पे फोर्स लगाया है तो ये ऑब्जेक्ट दोस्तों इस डायरेक्शन में मूव करना चाहता है, लेकिन ये ऑब्जेक्ट जो है रेड कलर का ये इसको मूव करने से रोकता है, मतलब ये इस पर इस डायरेक्शन में एक फोर्स लगाता है जिसको कि हम फ्रिक्शनल फोर्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये फ्रिक्शनल फोर्स है, ये है दोस्तों फ्रिक्शनल फोर्स, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों फ्रिक्शनल फोर्स की डेफिनेशन आप कैसे लिख सकते हो। तो देखिए दोस्तों फ्रिक्शनल फोर्स का मतलब क्या हुआ फिर, the force which opposes the relative motion between two objects या फिर two bodies is called as frictional force. Okay, तो ये फ्रिक्शनल फोर्स है। तो दोस्तों ये फ्रिक्शनल फोर्स या फिर फ्रिक्शन होता क्यों है इसके बारे में हम यहाँ पे जानते हैं, ठीक है। तो सपोज ये ऑब्जेक्ट इस रेड ऑब्जेक्ट पर रखा गया है दोस्तों, अगर इस सरफेस को आप अगर माइक्रोस्कोप के अंदर देखोगे तो ये स्मूथ नहीं दिखाई देगा। ये आपको कैसे दिखाई देगा यहाँ पे दिखाता हूँ मैं। तो ये ब्लैक कलर की बॉडी का ये सरफेस अगर आप माइक्रोस्कोप के अंदर देखोगे तो दोस्तों ये रफ दिखाई देगा, इरेगुलरिटीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देंगी। वैसे दोस्तों अगर रेड कलर का जो सरफेस है इसको अगर आप माइक्रोस्कोप के अंदर देखोगे तो वो भी आपको वैसे ही दिखाई देगा, तो वो भी आपको कुछ ऐसे देखिए इरेगुलर दिखाई देगा, ठीक है। तो दोस्तों इसका सरफेस भी देखिए रफ है और इसका सरफेस भी रफ है, ठीक है। तो जब क्या होता है दोस्तों कि ये दो जो सरफेस है इनके बीच में इंटरलॉकिंग हो जाता है, लॉक हो जाता है, ये इरेगुलरिटी जो है ये लॉक हो जाते हैं एक दूसरे के अंदर, ठीक है। तो जब आप यहाँ पे फोर्स लगाते हो तो ये इंटरलॉकिंग के वजह से ये ऑब्जेक्ट इस ऑब्जेक्ट पर इस डायरेक्शन में फोर्स लगाता है, ठीक है। तो ये ए जो ऑब्जेक्ट है इसको हम ए बोलते हैं, ए ऑब्जेक्ट पर इस डायरेक्शन में फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा, ठीक है। और ये ब्लैक कलर का जो ऑब्जेक्ट है ये रेड कलर के ऑब्जेक्ट पर दोस्तों इस डायरेक्शन में फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा, ठीक है। तो इसको हम बी बोलेंगे। तो बी ऑब्जेक्ट पर फ्रिक्शनल फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा दोस्तों और ए ऑब्जेक्ट पर फ्रिक्शनल फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा, ओके। तो ये फ्रिक्शनल फोर्स इस डायरेक्शन में ए ऑब्जेक्ट पर और बी ऑब्जेक्ट पर इस डायरेक्शन में फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा, क्योंकि यहाँ पे इरेगुलरिटीज़ हैं, ठीक है। यहाँ पे दोनों का सरफेस इंटरलॉक हुआ है, इंटरलॉकिंग के वजह से ये मोशन को अपोज कर रहा है, ओके। दोस्तों ये जो फ्रिक्शन होता है ये फ्रिक्शन के एडवांटेजेस भी है, मतलब इसके यूज़ भी है इंसान को और इसके डिसएडवांटेजेस भी है, मतलब ये इंसान को यूज़फुल नहीं भी है। तो किस केस में ये यूज़फुल है, किस केस में ये यूज़फुल नहीं है। तो जहाँ पे ये इंसान को मदद करता है वहाँ पे यूज़फुल है, जहाँ पे ये इंसान को मदद नहीं करता, उसको उसकी जो तकलीफ है वो बढ़ाता है, तो वहाँ पे दोस्तों ये डिसएडवांटेज है या फिर नॉट यूज़फुल है बोल सकते हो आप, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं हम दोस्तों इसके एडवांटेजेस या फिर हम देखते हैं कि इंसान को ये किस तरीके से मदद करता है। तो जब हम ग्राउंड पे चल रहे होते हैं दोस्तों, हम फ्लोर पे चल रहे होते हैं, तो ये फ्लोर कुछ ऐसे दिखता है, लेकिन ये फ्लोर रफ होता है, ठीक है, थोड़ा सा रफ फ्लोर होता है। और जो शूज़ या फिर चप्पल हमने पहने हुए हैं उस चप्पल का जो सोल होता है दोस्तों, देखिए ये सोल प्लेन नहीं होता, ये थोड़ा सा रफ होता है, ये ऐसे रफ होता है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि ये शूज़ या फिर चप्पल है हमारे, तो दोस्तों ये शूज़ और ये फ्लोर का सरफेस भी थोड़ा सा रफ होता है अगर आप माइक्रोस्कोप के अंदर देखोगे तो। तो इन दोनों के बीच हो जाता है इंटरलॉकिंग। ओके, तो इस इंटरलॉकिंग की वजह से क्या होता है दोस्तों कि हम जब दूसरा पैर उठाते हैं तो ये पैर इंटरलॉक हो जाता है, हम चल सकते हैं। दूसरा पैर उठा के आप जब आगे डालते हो तो इन दोनों के बीच इंटरलॉकिंग होना ज़रूरी है। अगर इंटरलॉकिंग नहीं होगा तो आप नहीं चल सकते, मतलब इन दोनों के बीच फ्रिक्शन होना ज़रूरी है। जब आप दूसरा पैर डाल रहे हो आगे तो इन दोनों के बीच इंटरलॉकिंग मतलब दोनों के बीच फ्रिक्शन होना ज़रूरी है। तो इंटरलॉकिंग की वजह से ये जो सरफेस है दोस्तों, ये सरफेस इस ऑब्जेक्ट पर इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा, इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा ना, ठीक है, इसको फ्रिक्शनल फोर्स बोलते हैं। तो पैर और ज़मीन के बीच फ्रिक्शन होगा तो ही हम चल सकते हैं, अगर फ्रिक्शन नहीं होगा तो हम नहीं चल सकते। फ्रिक्शन नहीं होगा तो देखिए यहाँ पे एक वीडियो दिखाता हूँ मैं आपको कैसी कंडीशन होगी। तो ये आदमी देखिए दोस्तों, ये रोड के बीच और ये आदमी के जो पैर है इसके बीच फ्रिक्शन नहीं तो ये चल नहीं पा रहा है, ठीक है। तो दूसरा यूज़ क्या है दोस्तों, यहाँ पे देखिए दूसरा यूज़ है हम चीज़ों को होल्ड कर सकते हैं। देखिए ये पेन को मैंने होल्ड किया है, होल्ड क्यों कर सकता हूँ, क्योंकि मेरा जो हाथ है, हाथ का जो सरफेस है और इस स्केच पेन का जो सरफेस है दोस्तों, इसके बीच फ्रिक्शन है, इसी वजह से हम इसको होल्ड कर सकते हैं। अगर इन दोनों के बीच फ्रिक्शन ना होता तो हम होल्ड नहीं कर सकते। इसको समझने के लिए एक एक्सपेरिमेंट करो घर पे दोस्तों। क्या करना है आपको, कांच की बॉटल लेनी है एक, ठीक है, एक बॉटल लेनी है, इस बॉटल को होल्ड करना है, ठीक है। तो अब तो आप इसको होल्ड कर सकते हो, क्यों, क्योंकि आपके हाथ के बीच और इस ग्लास के बीच, ग्लास का जो सरफेस है, बॉटल का जो मटेरियल है ग्लास, उसका जो सरफेस है उसके बीच फ्रिक्शनल फोर्स है, इसीलिए आप होल्ड कर सकते हो, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है दोस्तों, हाथ पर थोड़ा सा पानी लेके आपको क्या करना है, थोड़ा सा हैंड वॉश लेके झाग बनाना है, ओके। अब दोस्तों इस बॉटल को आपको होल्ड करने की कोशिश करनी है। अब आप नहीं होल्ड कर पाओगे, क्यों नहीं होल्ड कर पाओगे दोस्तों, क्योंकि अब दोस्तों आपके हाथ के बीच और इस बॉटल के बीच फ्रिक्शन नहीं है, ये फिसलेगी, ठीक है। तो एडवांटेजेस क्या है दोस्तों, हम चल सकते हैं, हम दोस्तों किसी भी चीज़ को होल्ड कर सकते हैं फ्रिक्शन की वजह से, हम बोर्ड पे लिख सकते हैं। ब्लैक बोर्ड पे आपको चौक के साथ लिखना है तो चौक और ब्लैक बोर्ड के बीच फ्रिक्शन होना ज़रूरी है, अगर फ्रिक्शन नहीं होगा तो आप नहीं लिख पाओगे, ओके। तो ये कुछ यूजेस है दोस्तों। तो क्या हर बार फ्रिक्शन यूज़फुल होता है? ऐसी चीज़ नहीं है दोस्तों, कई जगहों पर फ्रिक्शन यूज़फुल नहीं होता। वो कौन सी जगह है, जैसे कि मशीन, मान लेते हैं कि एक मशीन है जिसका ये शाफ्ट है, तो सपोज़ यहाँ पे एक शाफ्ट है, ये ये शाफ्ट रोटेट हो रहा है, ओके, ये शाफ्ट रोटेट हो रहा है और आपको इसको अब सपोर्ट करना है। तो आपने सपोर्ट करने के लिए मान लेते हैं कि कुछ ऐसा पार्ट यूज़ किया, आपने क्या किया यहाँ पर कि कुछ ऐसा पार्ट आपने यूज़ किया इसको सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। आपने इसको, तो इसको सपोर्ट करने के लिए आपने क्या किया, इसको डाल दिया इसके अंदर। अब ये रोटेट कर रहा है, ये स्टेशनरी है, तो दोनों के बीच रिलेटिव मोशन होगी, दोनों के बीच फ्रिक्शन होगा। इसका जो सरफेस है वो घिसेगा इसके अंदर, इसके अंदर के सरफेस को यहाँ पे देखिए, ओके। तो ये घिसने की वजह से क्या होगा, फ्रिक्शन की वजह से ये दोनों भी पार्ट्स ख़राब हो जाएंगे, ओके, फ्रिक्शन की वजह से ख़राब होंगे। तो यहाँ पे दोस्तों फ्रिक्शन यूजफुल नहीं है, हमें इस फ्रिक्शन को रिड्यूस करना होगा ताकि ये मशीन पार्ट्स ख़राब ना हो। तो इस फ्रिक्शन को रिड्यूस करने के लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ कर सकते हैं, तो यहाँ पे दोस्तों हम बेयरिंग यूज़ कर सकते हैं। एक तो हम यहाँ पे बेयरिंग यूज़ कर सकते हैं, बॉल बेयरिंग आपको पता होगा, ठीक है। या फिर दोस्तों आप यहाँ पे इसके अंदर ऑयल की लगातार आप यहाँ पे सप्लाई कर सकते हो तो फ्रिक्शन रिड्यूस होगा, या फिर आप ग्रीस सप्लाई कर सकते हो यहाँ पे। ओके, तो मशीन के अंदर दोस्तों जो फ्रिक्शन होता है वो हमें यूज़फुल नहीं होता है, उसको रिड्यूस करना चाहिए। रिड्यूस करने के लिए आप बियरिंग का यूज़ कर सकते हो या फिर लुब्रिकेंट्स का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब बात करनी है दोस्तों हमें यहाँ पे ओरिजिन ऑफ फ्रिक्शन के बारे में। ओरिजिन ऑफ फ्रिक्शन मतलब क्या कि ये फ्रिक्शन पैदा क्यों होता है, जिसमें से एक रीज़न मैंने आपको यहाँ पे बताया कि इंटरलॉकिंग की वजह से होता है, ठीक है। तो फिर से एक बार समझते हैं दोस्तों। तो अब हमें पढ़ना है दोस्तों ओरिजिन ऑफ फ्रिक्शन के बारे में। ओरिजिन ऑफ फ्रिक्शन मतलब ये फ्रिक्शन प्रोड्यूस क्यों हो रहा है, किस वजह से हो रहा है। ओके, तो इसके दोस्तों दो रीजंस है, जिसमें से पहला रीजन ऑलरेडी मैंने आपको बताया। वो रीजन क्या है दोस्तों कि due to interlocking between two surfaces, two surfaces का इंटरलॉकिंग होता है, उसके वजह से दोस्तों फ्रिक्शन प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो इसको फिर से एक बार समझते हैं। तो सपोज एक ऑब्जेक्ट है दोस्तों जो दूसरे ऑब्जेक्ट पर यहाँ पे रेस्ट किया गया हुआ है। तो इस ऑब्जेक्ट का दोस्तों ये जो सरफेस है, इस सरफेस को अगर आप माइक्रोस्कोप के अंदर देखोगे तो ये ऑब्जेक्ट आपको, ये सरफेस आपको कुछ ऐसे दिखाई देगा, ये आपको रफ दिखाई देगा। एक्चुअल में ये प्लेन दिखता है लेकिन एक्चुअल में होता रफ है, ठीक है। छोटे छोटे इरेगुलरिटीज़ होते हैं यहाँ पर। और ये रेड कलर का सरफेस भी अगर आप माइक्रोस्कोप के अंदर देखोगे दोस्तों तो आपको यहाँ पे देखिए ये भी इरेगुलर आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये दो इरेगुलर सरफेस हैं तो ये एक दूसरे के अंदर इंटरलॉक हो जाते हैं, ठीक है। तो जब आप देखिए यहाँ पर, आप यहाँ पर देखिए इसको अगर आप पुश करने की कोशिश करो तो ये इंटरलॉक है यहाँ पे, तो इंटरलॉकिंग की वजह से मोशन रेजिस्ट होगी, मतलब ये रेड कलर का जो ऑब्जेक्ट है इस ऑब्जेक्ट को इधर मूव करने नहीं देगा, ये इस पर इस डायरेक्शन में एक फोर्स लगाएगा। रेड कलर का ऑब्जेक्ट इस पर इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, मतलब इस पर फ्रिक्शनल फोर्स इधर लगता है, और जैसे कि ये उधर जाना चाह रहा है तो ये इस रेड कलर के ऑब्जेक्ट पर उस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा है, ठीक है। तो ये जो रेड कलर का ऑब्जेक्ट है दोस्तों, रेड कलर के ऑब्जेक्ट पर इस सरफेस पर यहाँ पे इस डायरेक्शन में फ्रिक्शनल फोर्स होगा। इसको अगर हम ए बोलते हैं तो ए ऑब्जेक्ट पर फ्रिक्शनल फोर्स इस डायरेक्शन में होगा, और अगर इसको हम बी बोलते हैं तो बी ऑब्जेक्ट पर फ्रिक्शनल फोर्स इस डायरेक्शन में होगा। तो यहाँ पे दोस्तों फ्रिक्शन का एक रीज़न तो हमें पता चल चुका है, वो रीज़न क्या है कि इंटरलॉकिंग की वजह से होता है। जितना ज़्यादा इरेगुलर सरफेस होगा उतना ज़्यादा ही फ्रिक्शन होगा। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मॉडर्न जो स्टडी हुई है अभी, वहाँ से हमें फ्रिक्शन का दूसरा रीज़न भी पता चल चुका है। वो रीज़न क्या है देखते हैं हम। तो फ्रिक्शन का दूसरा रीज़न भी देखिए दोस्तों, due to intermolecular force of attraction between molecules of two surfaces. मतलब इसको और थोड़ा सा जूम करके देखोगे तो आपको ऐसे दिखाई देगा। तो यहाँ पे देखिए ये जो सरफेस है, इस सरफेस के ऊपर के जो मॉलिक्यूल्स हैं और ये रेड कलर के सरफेस के ऊपर के जो मॉलिक्यूल्स हैं, तो जहाँ पे ये टच हो रहा है, यहाँ पे ये टच हो रहा है, तो यहाँ के मॉलिक्यूल्स और यहाँ के मॉलिक्यूल्स, इन दोनों के बीच मॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा ना, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा। ये मॉलिक्यूल्स अप, एक दूसरे को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे होंगे, यहाँ के मॉलिक्यूल्स भी अट्रैक्ट कर रहे होंगे, यहाँ के मॉलिक्यूल्स भी अट्रैक्ट कर रहे होंगे, क्योंकि यहाँ पे कॉन्टैक्ट है, तो यहाँ के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे होंगे। तो यहाँ पे दोस्तों छोटा सा एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट में है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा एरिया कॉन्टैक्ट में नहीं है, छोटा सा एरिया कॉन्टैक्ट में है, ठीक है। तो ये इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के वजह से जो फ्रिक्शन होगा यहाँ पे वो कम होगा, ठीक है। लेकिन इरेगुलर सरफेस की वजह से जो फ्रिक्शन होगा वो ज़्यादा होगा। फ्रिक्शन के दो रीज़न है दोस्तों। पहला रीज़न क्या है, मैंने आपको बताया कि इरेगुलर सरफेस की वजह से इंटरलॉकिंग होता है, ये पहला रीज़न। और दूसरा रीज़न क्या है कि यहाँ पे जहाँ पे कॉन्टैक्ट होता है दोनों का, वहाँ के मॉलिक्यूल्स दोनों सरफेस के एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं।
ठीक है। तो यहाँ के मॉलिक्यूल्स देखें एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे अपनी तरफ, यहाँ के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, यहाँ के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। तो जब आप फोर्स लगाओगे यहाँ पे, ये अट्रैक्शन इस मोशन को अपोज करेगा, ठीक है ना, तो इसके वजह से भी फ्रिक्शन होता है। लेकिन इस केस में दोस्तों इंटरलॉकिंग की वजह से जो फ्रिक्शन होगा, इंटरलॉकिंग के वजह से जो फ्रिक्शन होगा इस केस में वो ज़्यादा होगा, और molecular force of attraction, molecular attraction के वजह से, मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन के वजह से जो फ्रिक्शन होगा यहाँ पे वो कम होगा। क्यों कम होगा? क्योंकि यहाँ पे छोटा सा कॉन्टैक्ट बना हुआ है, तो छोटे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स अट्रैक्ट करेंगे तो ज़्यादा फोर्स नहीं होगा ये अट्रैक्शन का, ठीक है। लेकिन अगर दोस्तों इस सरफेस को, ये दोनों सरफेस को आप बहुत ही स्मूथ बनाते हो तो क्या होगा, देखिए दोस्तों ये जो दोनों सरफेस हैं ये माइक्रोस्कोप में दिखने पर भी स्मूथ दिख रहे हैं, मतलब ये बहुत ही स्मूथ सरफेस है, यहाँ पे इरेगुलरिटीज़ नहीं है। तो इस केस में दोस्तों जो फ्रिक्शन होगा वो क्या होगा, इंटरलॉकिंग की वजह से तो फ्रिक्शन बिल्कुल नहीं होगा। यहाँ पे इंटरलॉकिंग की वजह से, इंटरलॉकिंग हो ही नहीं रहा है तो यहाँ पे क्या होगा, इंटरलॉकिंग की वजह से बिल्कुल भी फ्रिक्शन नहीं होगा, ओके। लेकिन दोस्तों अब क्या हुआ कि यहाँ के जो मॉलिक्यूल्स हैं इस सरफेस के और यहाँ के जो मॉलिक्यूल्स हैं ये ज़्यादा मॉलिक्यूल्स कॉन्टैक्ट में आ गए, पूरा सरफेस कॉन्टैक्ट में है, तो यहाँ पे ज़्यादा मॉलिक्यूल्स हो गए, तो ज़्यादा मॉलिक्यूल्स मतलब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हमें लग रहा है कि फ्रिक्शन रिड्यूस होगा, लेकिन फ्रिक्शन रिड्यूस नहीं होगा, मॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से यहाँ पे क्या होगा, फ्रिक्शन बढ़ जाएगा, ओके। तो इस केस में दोस्तों इंटरलॉकिंग की वजह से तो फ्रिक्शन घट रहा है, लेकिन दोस्तों जो सेकेंड पॉइंट है मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन की वजह से यहाँ पे क्या होगा, मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन की वजह से यहाँ पे फ्रिक्शन बढ़ जाएगा, ओके। इसमें भी दो केसेस है दोस्तों। अगर देखिए ये जो मटेरियल है, ये ऊपर का मटेरियल ए और नीचे का भी मटेरियल जो है वो बी, ये अगर सेम मटेरियल होंगे, ये भी मटेरियल ए है और ये भी मटेरियल मान लेते हैं कि ए है, तो दोनों अगर मटेरियल सेम होंगे तो यहाँ के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे और दो सेम मॉलिक्यूल के बीच में दोस्तों कोहेजिव फोर्स होता है। दो सेम मॉलिक्यूल के बीच में जो फोर्स होता है वो कोहेजिव फोर्स होता है और कोहेजिव फोर्स होता है ज़्यादा, ओके। तो ये अगर सेम मटेरियल्स होंगे दोनों तो इनके बीच ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा तो यहाँ पे फ्रिक्शन भी ज़्यादा होगा, ठीक है। इसीलिए दोस्तों मशीन के केस में क्या करते हैं कि ये जो ऊपर का पार्ट है, ये जो पार्ट है देखिए यहाँ पे ये जो ए पार्ट है इसका मटेरियल और ये जो नीचे का जो दोनों के बीच रिलेटिव मोशन होने वाले उसका मटेरियल, ये अलग-अलग रखते हैं। ये अलग-अलग रखने से क्या होगा दोस्तों, यहाँ के जो मॉलिक्यूल्स हैं इनके बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तो होगा, लेकिन ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दोस्तों एडहेसिव टाइप का होगा। एडहेसिव मतलब अलग-अलग मटेरियल्स के जो मॉलिक्यूल हैं उनके बीच जो अट्रैक्शन होता है उसको एडहेसिव बोला जाता है, एडहेसिव फोर्स। और एडहेसिव फोर्स होता है हमेशा लेस, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों ये मॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा, ओके। तो यहाँ पे फ्रिक्शन क्या होगा दोस्तों, फ्रिक्शन होगा यहाँ पे कम।
तो अगर मशीन में आपको यहाँ पे देखिए, मशीन में आपको फ्रिक्शन रिड्यूस करना है तो एक तो सरफेस तो स्मूथ होना ज़रूरी है, ओके, और दूसरी बात ये दोनों जो मटेरियल्स हैं वो अलग-अलग होना ज़रूरी है। इसीलिए बेयरिंग के जो मटेरियल्स होते हैं बॉल के और वो जो रेस होती है उसके अंदर इनर रेस और आउटर रेस, उनका मटेरियल अलग-अलग होता है, ठीक है, क्योंकि मॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा एडहेसिव फोर्स की वजह से, उसकी वजह से दोस्तों फ्रिक्शन कम होगा। यहाँ पे भी थोड़ा फ्रिक्शन होता है, जैसे कि फ्रिक्शन जीरो नहीं हो रहा है, कुछ तो मॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। तो इसको भी रिड्यूस करने के लिए दोस्तों ये दो सरफेस के बीच आपको यहाँ पे ल्यूब्रिकेंट यूज़ करना होगा, ऑयल या फिर ग्रीस, तो फ्रिक्शन पूरी तरीके से रिड्यूस हो जाएगा, ओके। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा ये ओरिजिन ऑफ फ्रिक्शन, मतलब फ्रिक्शन किस वजह से हो रहा है, ये पार्ट खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन के बारे में बात करेंगे। अब दोस्तों तीन ही पार्ट बचे हुए हैं। देखिए टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन में आपको पहले देखना है स्टैटिक फ्रिक्शन क्या होता है, फिर हम देखेंगे काइनेटिक फ्रिक्शन, और फाइनली हम देखेंगे यहाँ पे रोलिंग फ्रिक्शन क्या होता है, ठीक है। फिर, अ, नेक्स्ट हम चैप्टर नंबर सेवन की ओर बढ़ेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में स्टैटिक फ्रिक्शन क्या होता है इस कंसेप्ट के साथ, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।